अस्सलामुअलैकुम, Adeeba ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हमने बनाए हैं ये Kurkure Spring roll. सबसे पहले तो आप इसकी देखिए क्रिस्पनेस, कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं। और एक हम आपको कट करके दिखाते हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से क्रीमी और सॉसी हमारे spring Roll बन करके तैयार हुए हैं। तो चलिए फिर Adeeba ki Rasoi में और देखिए हमने इसे कैसे तैयार किया है। आइए देखते हैं Kurkure Spring roll बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। यहाँ पे हमने लिया है ये चिकन, ये अराउंड तीन सौ ग्राम होगा और इसको हमने बॉईल कर लिया था नमक डाल करके और इस तरीके से इसे श्रेड कर लिया। आप देख सकते हैं इसके पीसेस, इसको बोलते हैं श्रेडेड चिकन। उसके बाद में यहाँ पे हमने ली है मोज़रेला चीज़, इसको ग्रेट कर लिया है। चीज़ की क्वांटिटी आप अपनी पसंद के हिसाब से घटा और बढ़ा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे हमने एक मैदे की स्लरी बनाई है। इसमें चार चम्मच मैदा डाल के और थोड़ा सा पानी डाल के थिक सी स्लरी बना ली है, क्योंकि हम Kurkure Spring roll बना रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे हमने लिया है एक मीडियम साइज़ का capsicum finely chop, same one medium size onion finely chop, and then यहाँ पे हमने लिया है ये कॉर्नफ्लेक्स है। इसको इस तरीके से हमने थोड़ा सा क्रश कर लिया है क्योंकि कोटिंग हम इसी की यूज़ करेंगे। और आज हम spring Roll जो बनाएंगे वो हम ये spring roll sheet से बना रहे हैं। यहाँ पे हमने ली हैं कुछ स्पाइसेस और सॉसेस। इस तरह से यहाँ पे हमने लिया है वन टीस्पून ketchup और ये है half teaspoon dark soya sauce और ये half teaspoon pasta pizza sauce, quarter teaspoon salt and quarter teaspoon black pepper powder और क्वार्टर टी स्पून यहाँ पे हमने ली है रेड चिली फ्लेक्स और यहाँ पे हमने लिया है वन टीस्पून मेयोनीज़। तो चलिए सबसे पहले हम अपनी स्टफिंग तैयार करेंगे। देखिए स्टफिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक रखा है पैन और इसमें डाला है वन टीस्पून के अराउंड ऑयल। अब हम डाल देंगे अपनी ये सारी प्याज इसमें और डाल देंगे कैप्सिकम। अच्छा, Veggies भी आप अपनी पसंद की ले सकते हैं। अगर आपको कॉर्न वगैरह, बेल पेपर्स हो गए, कैरेट, कैबेज, जो आपको पसंद हो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। हम सिर्फ यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च यूज़ कर रहे हैं। इसको कुछ देर सौटे कर लेंगे। देखिए सब्जियाँ हमारी कुक हो गई हैं। अब हम इसमें ये half teaspoon ginger garlic paste डाल देंगे और इसे भी डाल करके एक मिनट तक भून लेंगे। ये देखिए अदरक लहसुन हमारा भुन गया है। अब हम इसमें अपने सॉस डालेंगे। तो सबसे पहले हमने डाला है dark soya sauce, salt, black pepper powder, chilli flakes, ketchup डाल देंगे और ये पास्ता पिज़्ज़ा सॉस।
नॉर्मल spring roll की रेसिपी भी हमारे चैनल पे अपलोड है, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं। ये सारी चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। सॉल्ट आप थोड़ा कम ही रखिएगा क्योंकि ये जो सॉस वगैरह होते हैं ना, इसमें भी नमक होता है और हमने चिकन बॉईल करने में भी डाला है, तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। ये देखिए सॉस वगैरह भी अच्छे से कुक हो गए हैं Veggies के साथ। अब हम अपना ये श्रेडेड चिकन सारा इसमें डाल देंगे और चिकन के साथ सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए चिकन के साथ सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो गई हैं और चिकन को तो हमें टेंडर करना नहीं था क्योंकि हमने इसे ऑलरेडी बॉईल करके यूज़ किया है। तो बस हमारी स्टफिंग तैयार है। अब हम इसे गैस की फ्लेम से उतार लेंगे, एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए हमने अपना स्टफिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया। अब हम इसमें ये जो मेयोनीज़ थी ये डाल देंगे। अगर आपको ज़्यादा सॉसी पसंद है तो आप इसकी मेयोनीज़ की क्वांटिटी बढ़ा दिएगा और साथ ही ये चीज़ डाल देंगे और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों चीज़ें हमने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। देखिए कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है हमारी स्टफिंग। तो चलिए फिर spring roll बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जैसे कि हमने आपसे कहा था आज हम spring roll शीट से बना रहे हैं और होम मेड शीट की रेसिपी भी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो यहाँ पे हम लेंगे एक अपनी शीट और यहाँ पे रखेंगे स्टफिंग अपनी। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून के अराउंड रखी है स्टफिंग। अब आपको देखिए रोल कैसे करना है, ये वाला कॉर्नर लीजिएगा पहले आप और इसको एक बार इस तरीके से रोल कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लगाना है, यही जो हमने अभी आपको दिखाया ना स्लरी जो बनाई है, हम वही यहाँ पे लगा रहे हैं। हमने दोनों कॉर्नर्स में लगा दी है। इसको इधर से फोल्ड करेंगे और इसको करेंगे इधर से फोल्ड। अब आप इसको रोल कर लीजिएगा और ये जो इसका लास्ट वाला एज बचेगा इस पे भी लगाइएगा स्लरी इस तरह से। बहुत सिंपल है, शीट्स के साथ में spring roll banana is very easy. सी हमारा spring Roll बन करके तैयार है। बट अगर ये आप नॉर्मल खाना चाहते हैं तो आप ऐसे भी इसे फ्राई कर लीजिएगा, लेकिन हम Kurkure Spring roll बना रहे हैं तो उसके लिए एक और आपको स्टेप फॉलो करना है। यही स्लरी में आप अपना पूरा spring Roll डाल दीजिएगा ताकि इसमें ये कोटिंग अच्छे से लग जाए। एंड then immediately आपको क्या करना है, इसे कॉर्नफ्लेक्स में डिप करना है और इस तरीके से इसके ऊपर कॉर्नफ्लेक्स लगाने हैं। अगर आप ब्रेड क्रम्ब की कोटिंग करना चाहते हैं तो आप ब्रेड क्रम्ब की भी कर सकते हैं। तो ये देखिए एक कुरकुरा spring Roll हमारा तैयार है। इसी तरीके से हम अपने सारे spring Roll तैयार कर लेंगे। देखिए हमने अपने सारे Kurkure Spring roll असेंबल कर लिए हैं। चलिए इसे करते हैं डीप फ्राई। तो ये देखिए वन बाय वन आप सारे अपने spring Roll डाल दीजिएगा ऑयल में। जैसा कि हम हमेशा कहते हैं, डालने के बाद में जिस जिस भी चीज़ में आपने कोटिंग कर रखी है आप उसे तुरंत मत टच करिए। तो अभी हम इसे तुरंत नहीं टच करेंगे।
वरना कॉर्नफ्लेक्स सारे हट जाएंगे और वो तेल में बह जाएंगे। ये देखिए हमारे spring roll फ्राई हो गए हैं। इनमें अच्छा सा आप देख सकते हैं ब्राउन कलर आ गया है। बस अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए हमने अपने spring Roll की कर ली है प्लेटिंग। आप इसे केचप से सर्व करिए या ये कैरी की चटनी है, इससे भी अच्छे लगते हैं ये। सो I hope आपको हमारे ये Kurkure Spring roll की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। टिल then अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।